नमस्कार। सबसे पहले तो हम सबकी तरफ से आप सबका धन्यवाद। जो 23 तारीख को हमने कैंडल मार्च किया था इंडिया गेट पे, उसमें बहुत ज़्यादा आप लोगों ने समर्थन दिखाया, तो हम हाथ जोड़ के धन्यवाद करते हैं और चाहते हैं कि आप ऐसे ही समर्थन बनाए रखो। 28 मई को नए संसद भवन के सामने हम महिला सम्मान महापंचायत कर रहे हैं। हरियाणा और पंजाब से आने वाली किसान मजदूर जत्थेबंदियां सुबह 11 बजे तक सिंधु बोर्डर पर पहुंचेंगी। हरियाणा की खाप पंचायतें और टोल प्लाजों की संघर्ष कमेटियां टीकरी बॉर्डर पर सुबह 11 बजे तक पहुंचेंगी। उत्तर प्रदेश से आने वाली किसान जत्थेबंदियां और खाप पंचायतें सुबह 11 बजे तक गाजीपुर बॉर्डर पर पहुंचेंगी। राजस्थान से जो भी खाप पंचायत होंगी वो भी janter manter पर पहुंचेंगी। जो साथी ट्रेन या बस से आएंगे, चाहे वो देश के किसी भी कोने से हो, वे सभी 11 बजे सुबह janter manter पर हमारे धरने पर पहुंचे। दिल्ली के सभी जन संगठन, महिला संगठन और छात्र संगठन भी janter manter पर पहुंचे। आधे घंटे तक सभी मोर्चे पर जलपान होगा और 11:30 बजे हम सभी मोर्चों से शांतिपूर्वक नई संसद के सामने प्रस्तावित महिला सम्मान महापंचायत के लिए मार्च करेंगे। हम हर हाल में शांतिपूर्ण रहेंगे। पुलिस अगर लाठी चार्ज करेगी, आंसू गैस के गोले सब सहेंगे, लेकिन बिल्कुल भी हिंसा नहीं करेंगे। पुलिस अगर गिरफ्तार करेगी तो भी हम सभी गिरफ्तारी दे देंगे। हम कल दोपहर तक हर बॉर्डर की कमेटी अनाउंस कर देंगे, जिसमें आंदोलन में भाग ले रही जत्थेबंदियों और कमेटियों को एक एक आदमी होंगे। महिला सम्मान महापंचायत में हम देश की सभी महिलाओं को आमंत्रित करते हैं। जितनी भी महिला सांसद और विधायक हैं, चाहे वे किसी भी पार्टी की, सभी इस महापंचायत में जरूर आए। इस महापंचायत में 5 महिला खिलाड़ी, महिला संगठन की नेता और सशक्त ग्रामीण महिला अपनी बात रखेंगी और देश की महिलाएं उस दिन कोई भी बड़ा फैसला ले सकती हैं। ना तो हम खुद हिंसा करेंगे और ना ही हम उसका समर्थन करते हैं। आप सबसे हाथ जोड़कर विनती है कि शांति बनाए रखें।
कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हो।
मैडम, जैसे आपने बोला आंसू गैस के गोले छोड़ेंगे या पुलिस आपको रोकेगी, क्या परमिशन नहीं है? क्योंकि कैंडल मार्च तो आप कर रहे थे या नॉर्मल आप मंदिर जा रहे थे, गुरुद्वारे जा रहे थे, तब तो नहीं रोका गया।
वो अभी पुलिस वालों से हमारी बातचीत नहीं हुई है, लेकिन अगर हुआ तो हम सहेंगे और हम शांति रखेंगे, हम कोई हिंसा नहीं करेंगे।
बजरंग, पुलिस से आप लोगों को परमिशन मिल गया है पंचायत करने का?
अभी परमिशन नहीं मिला है और अभी लेटर भेज रहे हैं और परमिशन मिलता है तो आप लोगों को बताते हैं। और जैसे साक्षी ने बताया कि हम शांति चाहते हैं, जितने भी हमारे समर्थन में लोग आ रहे हैं, किसान संगठन है, महापंचायतें हैं, कोई भी संगठन है, वो आ रहे हैं, जहाँ पे आपको पुलिस रोके आप वहीं रुक के वहीं बैठ जाना। हमें कोई भी हिंसा नहीं चाहिए है। हम वहीं बैठ के अगर रोकती है पुलिस तो वहीं से पंचायत शुरू करेंगे। आप।